नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। तो औसत का ये हमारी तीसरी वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो पिछले अगर आपने दो वीडियो नहीं देखा है तो उन वीडियो को देखिए और इस तीसरे वीडियो को उसके बाद देखिए। तो आइए शुरू करते हैं question number 12। Question number 12 है, ए और बी का औसत क्या होगा। तो ए और बी दो संख्याएं हैं तो दोनों का जोड़ क्या होगा, ए प्लस बी हो जाएगा। और दो संख्याएं हैं तो दो से भाग देंगे, मतलब ए प्लस बी बाई क्या हो जाएगा, टू। ए बी सी डी चार क्रमागत विषम संख्याएं हैं तो उनका औसत क्या होगा, तो ए बी सी डी चार संख्याएं हैं ना, तो इनका औसत क्या होना चाहिए, A plus B plus C plus D और बटा में क्या चार। तो एक भी ऑप्शन में नहीं है, यानी कि चार नंबर ऑप्शन हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। चौदह number question, A B C D पांच क्रमागत विषम संख्याएं हैं तो उनका औसत क्या होगा, तो सभी को जोड़ करके पांच संख्या है तो इसमें क्या करेंगे, पांच से भाग देंगे, तो यानी ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, चार। पंद्रह, प्रथम दस पूर्ण संख्याओं का औसत क्या होगा, तो प्रथम दस पूर्ण संख्याओं का औसत देखिए क्या होगा, पूर्ण संख्याओं का औसत एन प्लस वन बाई टू। तो एन कितना होगा, देखिए जीरो, दस संख्याएं हैं तो जीरो से लेकर के नौ तक होगा, यानी कि एन के जगह पर हम लोग कितना रखेंगे, प्रथम दस संख्या है ना, तो दस प्लस वन और बाई में क्या हो जाएगा टू, तो दस और एक कितना ग्यारह, ग्यारह बटा दो मतलब कि हो जाएगा पाँच पॉइंट पाँच। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन में प्रथम पचास प्राकृत संख्याओं का औसत कितना है, तो प्रथम पचास प्राकृत संख्याओं का औसत, तो प्राकृत संख्याओं का औसत का क्या फॉर्मूला होता है, एन प्लस वन और बाई टू, है ना। प्राकृत संख्याओं का औसत का क्या फॉर्मूला होता है, N plus one by two. N के जगह पर कितना रखेंगे, पचास प्लस एक और बटा में क्या रहेगा दो, तो पचास और एक कितना हो जाएगा इक्यावन, इक्यावन बटा दो मतलब हो जाएगा ये पच्चीस पॉइंट पाँच। इसे भाग देंगे तो आ जाएगा पच्चीस पॉइंट कितना पाँच। क्वेश्चन नंबर देखिए सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन में प्रथम अस्सी प्राकृत संख्याओं का औसत निकालिए। तो अस्सी प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होता है, एन प्लस वन बाई टू। तो अस्सी निकालना है तो अस्सी ये रखेंगे एन के जगह पर, अस्सी और प्लस एक और बटा में क्या आ जाएगा दो, तो इक्यासी बटा दो, इसका क्या हो जाएगा चालीस पॉइंट फाइव आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, अठारह नंबर क्वेश्चन में प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा? तो सबसे पहले हम लोग प्रथम चार अभाज्य संख्याएं लिख लेते हैं, कौन कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य है। तो प्रथम चार अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं कहाँ से शुरू होती है? दो से। अभाज्य संख्या हम लोग किसको कहते हैं? जिसका केवल दो गुणनखंड हो या जो दो संख्याओं से कटे, एक से और अपने आप से, है ना, वैसी संख्या को हम लोग अभाज्य कहते हैं जो एक से कटेगा और अपने आप से कटेगा। तो प्रथम चार अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी है? तो दो से शुरू होता है अभाज्य संख्या, प्रथम चार अभाज्य संख्या दो हो जाएगा, तीन भी एक और अपने आप से कटेगा, पाँच भी एक और अपने आप से कटेगा, और कौन होगा? तो सात होगा, है ना, सात एक से और अपने आप से कटेगा। ठीक है, तो प्रथम चार अभाज्य संख्या हो गया। अब इनका हम लोग क्या करेंगे, औसत निकाल लेंगे। तो औसत बराबर क्या होता है, सभी को जोड़ करके जितनी संख्या उससे भाग दे देंगे। जैसे दो प्लस तीन प्लस पाँच और प्लस सात, और बटा में कितना, चार कर देंगे। तीन दो पाँच, पाँच दस और सात कितना हो गया, सत्रह, सत्रह बटा चार, तो चार से भाग देंगे तो चार चौके सोलह, एक बचेगा और जीरो बचेगा, तो चार दूनी आठ, दो और जीरो, चार पचे बीस, यानी कि फोर पॉइंट कितना होगा, टू फाइव। फोर पॉइंट कितना आएगा इसका, two five. Question number nineteen, nineteen में प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का औसत निकालना है। तो ये चार अभाज्य संख्या हो गया था और प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं निकालेंगे तो प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं, प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन कौन हो जाएगा, तो दो तीन पाँच सात, नौ नहीं होगा क्योंकि नौ जो है एक से कटेगा, तीन से कटेगा और नौ से कटेगा, तो तीन संख्याओं से विभाजित है, यानी कि कौन हो जाएगा, ग्यारह। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, औसत निकाल देंगे, मतलब सभी को जोड़ करके पाँच से भाग दे देंगे और बटा में कितना रहेगा, पाँच।
तो हो जाएगा, अब यहाँ से देखिए चार संख्याओं का कितना आया था सत्रह, तो सत्रह और ग्यारह कितना हो जाएगा अट्ठाईस, है ना। सत्रह और ग्यारह कितना हो जाएगा अट्ठाईस, मतलब अट्ठाईस बटा कितना पाँच। अब पाँच से इसको हम लोग भाग देंगे तो पाँच पच्चीस और तीन जीरो पाँच छः का तीस, मतलब कि फाइव पॉइंट कितना आ जाएगा इसका सिक्स आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस में प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत निकालना है। तो प्रथम नौ अभाज्य संख्याएं कौन कौन हो गया, दो तीन पाँच सात नौ और नौ नहीं होगा, दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस और कौन हो जाएगा तेईस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, ये नौ अभाज्य संख्याएं हो गया। और नौ अभाज्य संख्याएं का औसत निकालना है तो औसत निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सभी को जोड़ देंगे और नौ से भाग दे देंगे, ठीक है। यानी कि दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस ग्यारह प्लस तेरह प्लस सत्रह प्लस उन्नीस प्लस तेईस, दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस उन्नीस हो गया उन्नीस, और प्लस में कितना करेंगे तेईस, और बटा कर देंगे हम लोग कितना नौ से। तो पाँच तीन आठ दो दस, सात सत्रह, सत्रह हो गया, सत्रह एक अठारह, अठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ सैंतीस और तीन चालीस, जीरो हो जाएगा। दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच एक छः और छः और चार कितना दस, मतलब सौ बटा नौ। तो ग्यारह नवा निन्यानवे होता है, एक जीरो नौ इक्यासी नौ, ग्यारह पॉइंट वन वन कितना आएगा ग्यारह पॉइंट वन वन, या फिर अगर पूर्णांक के रूप में रखेंगे तो ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है एक से बीस तक की सभी अभाज्य संख्याओं का औसत निकालना है। एक से बीस तक की सभी अभाज्य संख्याओं का औसत निकालना है। तो एक से बीस तक की सभी अभाज्य संख्याएं कौन है, तो उन्नीस तक का हो जाएगा, है ना। तो इनका औसत निकाल देंगे। औसत तो कौन कौन हो जाएगा, दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस ग्यारह तेरह सत्रह और कौन हो जाएगा उन्नीस, ठीक है, ग्यारह तेरह सत्रह और उन्नीस, और भाग दे देंगे कितना से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब इसको जोड़ें तो पाँच तीन आठ, आठ और दो दस और सात सत्रह, सत्रह और एक अठारह, अठारह और तीन कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस और सात अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ सैंतीस के साथ तीन बचेगा, एक एक दो एक तीन और एक चार, चार और तीन सात, मतलब सतहत्तर बटा कितना हो जाएगा आठ। तो आठ सत्ते छप्पन, अठी अठी चौंसठ, अठी अठी क्या हो जाएगा चौंसठ, एक से बीस तक के सभी अभाज्य संख्याओं का औसत। आठ आठ चौसठ, आठ नौ क्या हो जाएगा बहत्तर, पाँच जीरो तो आठ छक अड़तालीस, दो जीरो आठ दूनी सोलह, चार जीरो आठ पचे चालीस, यानी नाइन पॉइंट कितना हो जाएगा six two five. Question number बाईस, देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस में एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, यानी लगातार प्राकृत संख्याओं के वर्गों का स्क्वायर है, ठीक है, लगातार प्राकृत संख्याओं के वर्गों का स्क्वायर। तो लगातार प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योगफल या वर्गों का औसत क्या हो जाएगा, औसत होता है इसका n plus one, two n plus one और बटा में छः। तो सात तक का वर्ग दिया गया है, तो सात तक का वर्ग दिया गया मतलब एन के जगह पर सात रखेंगे तो सात प्लस एक हो जाएगा, और फिर सात गुने कितना दो, दो गुने कितना हो जाएगा सात और प्लस एक और बटा में छः। यहाँ से अगर हम लोग इसे सॉल्व करेंगे तो सात और एक कितना हो गया आठ, आठ हो जाएगा प्लस सात दूनी चौदह एक कितना हो जाएगा पंद्रह, आठ हो जाएगा और गुने पंद्रह और बटा में कितना छः। तो यहाँ से दो चौके आठ और दो तिहाई छः, तीन पचे पंद्रह, पाँच चौके बीस, यानी कि लगातार प्राकृत संख्याओं के वर्गों का जो औसत है वो कितना हो जाएगा बीस। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.